waste management services देने वाली ऑर्गेनिक रिसाइकलिंग सिस्टम का IPO आज खुल गया है। ये कंपनी लगातार दो वित्त वर्ष से घाटे के बाद भी पिछले वित्त वर्ष में तगड़ा मुनाफे में आ गई है। इस वित्त वर्ष ये कंपनी अपना IPO लेके आई है और ये IPO आपको फ़ायदा देगा या नुकसान करवाएगा, ये सारी डिटेल्स जानने के लिए ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके पसंदीदा stock market news channel IPO watch के अंदर, जहां पे आपको मिलती है स्टॉक मार्केट से रिलेटेड और IPO से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन एक ही प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, क्या आप तैयार हो एक नए धमाकेदार और तगड़े IPO में अप्लाई करने के लिए? तो आपके लिए ये फिर से एक मौका है। जी हाँ दोस्तों, आज हम यहाँ पे बात कर रहे हैं सस्टेनेबल वेस्ट मैनेजमेंट सॉल्यूशन की पेशकश कराने वाली एक engineering company organic recycling system company के बारे में। दोस्तों, आज हम इस वीडियो के ज़रिए आपको ऑर्गेनिक रिसाइकलिंग सिस्टम कंपनी के IPO के बारे में जानकारी प्रदान करा रहे हैं, ताकि आपको इस IPO में अप्लाई करना चाहिए या इसको अवॉइड करना चाहिए, ये डिसीजन लेने में आसानी रहे। तो दोस्तों, सबसे पहले हम आपको बता दें कि हम इस वीडियो के अंदर इस पांच पॉइंट्स को कवर करेंगे, जिससे आपको IPO के बारे में संपूर्ण जानकारी मिल जाएगी। जिसके अंदर सबसे पहले हम बात करेंगे इस कंपनी के ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में, बाद में हम कंपनी की डिटेल्स के बारे में आपको बताएंगे और उसकी फाइनेंशियल डिटेल्स के बारे में आपको बताएंगे। लास्ट में IPO की इंफॉर्मेशन कि कब ये IPO ओपन होगा और आप इसमें कब तक अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद लास्ट में हमारा Review कि आपको इस IPO को अप्लाई करना चाहिए या इसको अवॉइड करना चाहिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कंपनी के gmp के बारे में। तो दोस्तों, ग्रे मार्केट में इस IPO की ट्रेडिंग अभी शुरू नहीं हुई है, इस वजह से हम organic recycling system IPO का ग्रे मार्केट प्रीमियम अभी शून्य बना हुआ है। परंतु आप हमारे पोर्टल पर रेगुलर चेक करते रहिएगा ताकि आपको ग्रे मार्केट प्रीमियम के सभी लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे और आपको आसानी रहे, इसलिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने आपको IPO के ग्रे मार्केट प्रीमियम की लिंक भी दे रखी है। अब बात करते हैं इस कंपनी की डिटेल्स के बारे में। तो दोस्तों, आपको ये जानने में काफ़ी दिलचस्पी होगी कि आखिरकार ये कंपनी करती क्या है। ऑर्गेनिक रिसाइकलिंग सिस्टम कंपनी की स्थापना 2008 में हुई थी। यह एक इंजीनियरिंग कंपनी है जो सस्टेनेबल वेस्ट मैनेजमेंट सॉल्यूशन की पेशकश करती है। और इसके फाइनेंशियल डिटेल्स की मैं बात करूं तो कंपनी की वित्तीय सेहत की अगर बात करें तो वित्त वर्ष 2021 में कंपनी ने पंद्रह पॉइंट अठहत्तर करोड़ रुपए का टर्नओवर किया।
जबकि वित्त वर्ष 2022 में कंपनी का टर्नओवर बढ़ के सत्रह पॉइंट सत्तावन करोड़ रुपए हो गया। फिर भी वो कंपनी माइनस में ही थी, परंतु कंपनी की वित्तीय सेहत में बढ़ोतरी होते हुए वित्त वर्ष 2023 में कंपनी का जो टर्नओवर है वो बढ़कर 25.34 करोड़ रुपए का हो गया, यानी कंपनी तीन पॉइंट पैंसठ करोड़ रुपए के मुनाफे पर पहुंच गई थी। अब बात करते हैं IPO की डिटेल्स के बारे में। तो इसका IPO 21 सितंबर को सब्सक्रिप्शन के लिए खुल गया है और निवेशक इसमें 26 सितंबर तक IPO में अप्लाई कर सकते हैं। IPO का साइज जो है वो 50 करोड़ रुपए रखा गया है। कंपनियों IPO के तहत 50 करोड़ रुपए मूल्य के नए शेयर भी जारी किए जाएंगे। इस कंपनी के IPO के लिए दो सौ रुपये प्रति शेयर का फिक्स price band तय किया गया है। Organic Recycling System ने इस IPO के लिए 600 शेयरों का लॉट साइज तय किया है। इस तरह Organic Recycling System पे IPO पर आपको दाव लगाने के लिए कम से कम एक लाख बीस हज़ार रुपये की ज़रूरत होगी। इसका price band दो सौ रुपये प्रति शेयर तय किया गया है, जिसमें दस रुपये की फेस वैल्यू वाले शेयर जारी किए जाएंगे। कंपनी ने इस इश्यू के तहत पचास फीसदी नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर और पचास फीसदी रिटेल निवेशकों के लिए रिजर्व किया है। इसकी लॉट साइज़ की अगर हम बात करें तो 600 शेयरों का इसका लॉट साइज़ रहेगा। इस IPO का अलॉटमेंट आपको 29 सितंबर को फाइनल हो सकता है और लिस्टिंग के लिए ये 5 अक्टूबर का दिन तय किया गया है, यानी 5 अक्टूबर को ये शेयर स्टॉक मार्केट में लिस्ट हो जाएगा। अब बात करते हैं इसमें आपको अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो जैसा कि हमने बताया कि एक कंपनी 2 साल लॉस में थी, लेकिन अभी अभी प्रॉफिट में आ गई है, यानी कंपनी काफ़ी प्रोग्रेसिव है और धीरे-धीरे मुनाफे की ओर बढ़ रही है। जी हाँ, यानी कि आपको भी फ्यूचर में फ़ायदा होने के चांसेस है। और जैसा कि हम हमारे हर Review में आपको बताते हैं कि कोई भी कंपनी में अगर आप इन्वेस्ट करते हो तो आपका ज़रिया हमेशा लॉन्ग टर्म होना चाहिए। जी हाँ, जितने लॉन्ग टर्म के लिए आप इन्वेस्ट करोगे उतना ही ज़्यादा बेनिफिट्स आपको फ्यूचर में मिल सकता है।
क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है।
तो आज के वीडियो में इतना ही। आप इस IPO के लेके कितने एक्साइटेड हो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और ऐसी ही IPO की अपडेट जानने के लिए अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ में लगा हुआ बेल आइकन भी दबा देना ताकि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे।